वेलो गाईज, वेलकम बैक टु दे चैनल और टोड़े वी बीटिग वार्ट दे फाइल आनिक तो पिछले वीडियो में आप देखा था कि कैसे आप मॉडियो और पैकजिस को कैसे आप यूज करते हो कैसे बनाया जाता है मॉडियो और पैकेज और आज के मारा टॉपिक है कै कैसे एक फाई को ओपन किया जाता है ना यूज सब करें है क्या पड़ हुआस को मतलब हमें जूओ पड़ियो क्योंकि यह आता है आप इसमें हमें अचिब करना थो यह basic truths पहराना है charge of file कि यूज और आप ने एक बार प्रोग्राम लिख दिया अब आप positive वह उसे यूज कर सको आपको एक टेक्स में अपने डोकुमेंट लिखे कुछ भी उसमें डोकुमेंटेशन किया आप ऐसा तो नहीं है कि आप वह नेक्स टाइम वह रेज हो जाएगा तो परमनेटल उसको सेव करना उसको बाद में रीड करना उसमें खोई चेंजिस परफॉर यह सब वर्टपेट हो गया इसमें सेटने करते हैं और हमारे पास बैंडों में में किया दयता ही t.txt नाम से उसको सेव किया होगा ना अपने पीसी में आपने तो बस मैंने वह फाइल यहां पर लिखना है ठीक है इसके बाद मैं एक मोड लिखूंगा यह मोड के बार में हम आगे देखते हैं यह मोड है क्या ठीक है so basically mode represents the purpose of opening the file, हम किसलिए वह mode फाइल को open कर रहे हैं उसमें लिखने के लिए कुछ open कर रहे है या फिर उसमें से read करने के लिए कुछ open के हम है ना read के लिए या write के लिए या फिर कोई append के लिए यह सारे operation क्या तरहता है यह मोड ही बताता है ठीक है तो मैंने सब्सक्राइब करने का क्या है आपने सबसे पहले अपना file name डालना है ठीक है इसके बाद मैंने देखते हैं कि यह कैसे हमारे पस और कौन-कौन से mode है हमारे पस ठीक है तो हमारे पस mode कुछ यह आर है मतलब आपने basically यह second parameter में यह लिखना है यह डवलू लिखना है इसी को अब देखते हैं कि इसका task क्या है हां क्यों हम लिखते हैं आर का मतलब यह है कि अगर आपने कोई file को read करने के लिए open करना है ठीक है पहला parameter क्या है वह file name आपका file name और दूसरा parameter यही और आपने यह open function में डाल देना है इसको ठीक है और इसको assign कर देना किसी file से फिर बाद में आप इसको print कर सकते हो printf है तो इसके बाद हमारे पास दूसरा है w है इससे आर से तो आप read कर सकते हो w से आप क्या करोगी w से आप कोई file में आप लिख सकते हो अपना है ना कोई file में लिख सकते हो या तो file empty हो या कुछ लिख सकते हो इसमें ठीक है यह इसके प्रोब्लम है कि अवर्राइड कर देता है data को present जो है तो suppose मेरे पास कोई मेरे पास file में already कुछ पड़े हो है data ठीक है already कुछ पड़े हो है मतलब मैंने यहां पर name बटा के जो आपने present कुछ लिखा है ना जो आपने present में कुछ भी write किया है वह इसमें load कर देता है ठीक है मतलब कि आपका पिछला data lost हो जाता है ठीक है यह हम code देखेंगे तब हो समझाएगा ठीक है इसके बाद एक option आता है append का तो यह जो write mode में एड कर देता है ना जो पिछला वाला data है वो तो ही है इसके आगे कुछ और addition कर देता है यह append का का काम यह है ठीक है उसको override नहीं करता है इसके बाद हम इसमें कुछ लिख सकते है राइट मतलब इसमें बाद में write operation करते है ठीक डवलू प्लस में होता है कि इसमें पहले आप लिख होगे उसके बाद इसको read करोगे file को है ना एक साथी मोड में मैं दो operation के लिए मैं एक ही mode मेरे पास है ना दो data add कर लों basically वो उसके end में add हो जाता है ठीक है तो a plus क्या है a plus यह ही है कि यह append करेगा उसके बाद data को read करेगा ठीक है तो हमने इतने सारे modes कवर कर लिए इसके बाद मैं आपको कुछ example दिखाता हूँ opens करने का थो यह था है ना इहां आपने यहां पर दिख देना ह है इसके बाद हमारे पास मैंने फाइल उपन लेक हूब वी कर लिए सब कुछ कर लिया स असके बाद हमने क्या करना होता है aikा भाइं क्रेंच को यह को एफैट की ऐसा कुछ exception हा आ जया कि आपने f.close लिकना है, ठीक है? इसके बाद हमारे पास है की कैसे कैसे लिख सकते हैं, ठीक है? हमारे पास जैसे आपने ये पिछले में देखा कि ये moods है, basically है अब वो डेटा को लिख है कैसे अपने file में, हाँ? open के लिए ये function है, ठीक है? वैसे ही हमारे पास लिखने के लि यहां पर क्या हो रहा है कि मैंने पहले abc.txt यह फाइल में ने फाइल कर दो और इसका नाम यह रही कि तो abc.txt नाम से कोई फाइल उपन कर दो इसके बाद आपने extension यहां पर mode दालना है mode मतलब मैंने concert डाला है w mode डाला है na मतलब कि यह write करेगा है यह क्या करता है w का problem यह है कि यह override कर देता है data को मतलब कि already अगर आपके file में कुछ data present है तो वह उसको remove करके यह data जो आप अभी लिख रहे हो उसको add कर देगा है तो मैं क्या करूँ f.write सचीन लिख रहा इसमें क्या होगा सचीन आयेगा हां पहले line में सौरव आयेगा धोनी आयेगा ऐसे output आजेगा आजेगा आपके पास लेकिन अगर आप backslash and नहीं डालोगे तो क्या होगा backslash and नहीं डालोगे तो सचीन भी एकी line में सौरव भी एकी line में धोनी भी एकी line में ठीक है इसका य एक लाइन मतलब लिख यहां तो मैंने backslash end डाला है इसका मतलब कि यह new new line में add होते रहेंगे तो बिसे क्लिए क्या है कि list of lines को add करने के लिए list of lines तो आपने देखा कि कैसे आप हम फाइल में कुछ लिख सकते हैं कैसे किसी empty file में या तो किसी एक जिसमें कुछ already present है को data तो उसमें कैसे लिखा जा सकता है इसके बाद है हमारे पास कि अब हमने लिखना तो देख लिया अब रीड कर कैसे किया जाता है तो रीड करने के लिए हमारे पस कुछ function है read यह बिसे क्या करता है आपके जो file में जितने भी lines of code है जितने भी lines of code है जितने भी lines of code जो भी आपने लिखा हुआ है यहाँ पर वो सभी को सभी को read करेगा ठीक है, सभी को आपको read करके देगा, read function जो है, ठीक है, to read the total data from the file, this function is used, okay, अब read n है, an है, मतलब, इसका मतलब यह है, कि to read n characters from the file, we use this function, मतलब n characters, मतलब मैं चाहता हूँ कि मैं पहले न, पहले 10 characters ही read करूँ, file का, जो इसमें कि 1000 characters present है, मैं चाहता हूँ कि उसके मैं 10 characters ही read करूँ, ठीक है, तो इसमें मैं read and use करूँगा, और read line का मतलब यह है, कि यह क्या करेगा, एक-एक line करके, आपको read करके देगा, एक-एक line करके के लिए इसके बाद हमारे पास यह सारे लिखे हुआ है इसमें तो यहां पर फाइल का नाम दाला और यहां पर मोड क्या लिखा हूँ मोड क्या लिखा हूँ पहले हम डवला यूज कर रहे थे जब लिख रहे थे बाद में मेरे पास है कि मैं उसको रीड कैसे कर रहा हूँ f.read जैसे डालूँगा यहाँ पे तो मिरे पास सचीन सौरव और धोनी लिखावा आ जाएगा ठीक है और मैं इसको प्रिंट कर रहा हूँ इसके बाद मैं फाइल को ख्लोज कर रहा हूँ ठीक है वैसी मिरे पास f. हमने देखा कि read of यहाँ पे जो number of characters आपने कितने read करने हैं तो मैंने तो यहाँ पे 10 characters दे दी है तो सचीन सौरव और युवराज में जो 10 characters मेले के जितना भी मतलब जो पहले 10 characters आएंगे वो यह प्रिंट कर देगा ठीक है इसके help से ही होगा इसके बाद हमारे पास है कि all aligns into a list all aligns into a list मतलब यह है कि अगर suppose मतलब एक एक लाइन में सारे के सारे lines रीड करूँगा इसके बाद हमारे पास read line नाम से भी है read line वो lines था और यह read line है read line भी हमने यहाँ पे देख लिया था ना read line to read only one line to read only one line के लिए read line है तो साब मारे पास तो जो मैंने फाइल सेट किया हुआ है इसमें मेरे पास चार नाम है तीन या चार नाम है सच्चिन, सौरव, धोनी, युबराज अगर मैं पहला line रीड करना है सच्चिन रीड करना है तो मैं इसको run करूँगा फिर दूसरा line रीड करना है सौरव रीड करना है यह वाला line रन होगा तीसरा line रीड करना है धोनी रीड करना है तो यह वाला line रीड होगा एक एक करके line रीड कर रहा है हम इसका example देखेंगे तो भी यह पता लगएगा तो यह देखेंगे मैंने यह ABC.TXT नाम से एक empty file बनाए हुए यहां पर ठीक है मैंने एक empty file बना दिया है मैंने एक python folder नाम से मैंने एक folder create किया अपने VS code में उसके बाद मैंने क्या किया ABC.TXT नाम से एक file create कर लिया .TXT file है मतलब कि इसमें raw text save होगा ठीक है और यह बिल्कुल empty है इसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ यह file को मैं open कर रहा हूँ अवैसे ओपन उसके बाद मैंने .XT नाम डाला उसके बाद मैं memode डाला मतलब कि मैं पहले इस file यह जो कि Here empty है मैं क्या read करूंगा empty file में से kimi read करूंग जब तक मैं इसके बाद जो वह empty था यहां पर आगे है वह line सारे आगे सचीन सौरव धोनी आगया line आगया output में तो हमने देखा कि कैसे आप उसको फाइल को open कैसे कर सकते हो यह .txt वाली फाइल को उसके बाद आप उसमें लिख कैसे सकते हो मैंने चार line में लिखा इसको सारे नाम ठीक है तो राइटिं टेक्स्ट फाइल हमने अब से लिखा हमने लिखा हमने लिखा है तो बात यहाँ पर यह है है कि राइड के नाम से हमने देखा था कि राइड में क्या problem आती है कि यह आलरेड़ी यहां पर present है इसको उवरड़ी प्रेज़न है तो यह क्या करएगगा इसको और is paste一樣 करते typed laboris 하겠습니다 כ마ہ अगर मैं इस Fाल को दुबार से रंच करूंगा अगर पुराना वाला रहता है तो तो यह पहले वाले चार रहने थे उसके आगे भी फिर फिर चार एड़ हो जाता तो वह नहीं हो ना तो मैं देखा कि कैसे आप ओपन और राइट का यूज़ कर सकते हो ठीक है इसी को हटाने के लिए क्या करते हैं एक हमारे पास append नाम से आता है, instead of overriding if you want to append the data then we should go for append mode में जाएंगे ठीक है तो यह क्या करता है कि इसको यह override नहीं करेगा यह new line यह new line यह new line यह आड़ कर देगा आपका append वाला operation जो है append mode जो है append mode एक new line यह एड कर देगा तो मैं suppose मैं इसको run करता हूं ठीक है तो हमने w mode देखते हैं तो जैसे मैंने इसको run किया तो यह line यहां पर add हो गया I am appending this line using append mode basically क्या क्या यह इसने override तो नहीं किया ना इसको हटाया तो नहीं ना इसको हटा के यह line तो नहीं लिखा ना एक पिछला वाला line रहने दिया और यह add हो गया ठीक है तो हमने देखा कि इसके बाद हमने देखा था कि right line right line जो कि basically क्या था यह list of elements को लिखेगा ना list of elements को लिखेगा तो मैं इसको लिखता हूं कि कैसे कि यह किसे right करता है तो हमने w mode में ना w mode में है तो क्या करेगा आब राइंट कर देगा फिर से now override कर दिया है तुह सचीन सो घ्रफ ईवराज फिर से print हो गया तो हमने right line कैसे फाइल को write कैसे use करना है w mode कैसे use किया जाता है a mode कैसे use किया जाता है इसके बाद सारे के सारे data अगर हमें read करने है सारे के सारे data अगर read करने है मेरे को तो मैं read function का use करूँगा और यहाँ पे mode मेंने क्या डला है r डाला है दस लाइन दस ग्रेक्टर सी रीड करने है तो मैं बेसिकली इसको रन करूंगा इसको मैं रन करके देखता हूं फिर देखिए ओपुट क्या रहा है सच्चीन एसो यह टोटल काउंट करके ना दस ग्रेक्टर बनेंगे ठीक है तो आपने रीड और उसके बाद आपने यह जित सब्सक्राइब करना है तो हमने देख लिए कि कैसे आपने फाइल को ऊपन करना है कैसे फाइल को क्लोज करना है कैसे आपने डेटा लिखना है अपने फाइल में उसके बाद कैसे आपने ग्रेक्टर को रीट करना है ठीक है तो हमने यह फाइल हैंडली का कंसेप्ट हमने दे वीडियो समझ आयो तो प्लीज अपने दोस्तों का शेयर करें और इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें थैंक यू